जैहिं दोस्तों मेरा नाम है अविशेक इसका नाम है Realme 8 और आप देखना शुरू कर चुके हैं AR Unlock तो आज इस अब्डेट के बारे मैं आपको complete डिटेल बताऊंगा मैंने डिवाइस में अब्डेट को इंस्टाल भी कर लिया है साथ यहां पर जो अपडेट की टेस्टिंग है वो भी complete हो चुकी है यहां पर कुछ नई फीचर्स भी मिले हैं अलग अलग कंडिसंस में improvement भी हुए हैं साथ आपको benchmark scores के बारे में भी हम डिसकस करेंगे और इस अपडेट के बाद gaming performance कैसा है वो भी इस वीडियो में बताने वा अपडेट 1.06GB का show हो जाएगा यहां पर हम बात करते हैं update log की आप लोग नोटिस करेंगे यहां पर mention है इस अपडेट इंटिगेर फिक्स इसूज और इंप्रूव सिस्टम परफार्मेंट यहां पर जो डिवाइस में कुछ नोन इसूज थे बग्स से यह अपडेट उनको कि आप लोग भी देख पाएंगे अभी भी आपको फुराना वाला security page मिलता है 5 माई 2022 का बट दोस्तों इस update में आपको कुछ नए features भी मिलते हैं सबसे पहले आप setting open करेंगे setting open करने के बार थोड़ा सा scroll करेंगे यहां पर आपको एक option मिलता है special features का इसको open करेंगे आपको second option मिल जाएगा quick return का अभी आप लोग यहां पर देखेंगे कि supported apps में पहले आपको केवल एक ही application मिलता था जो की है clock का बट अभी यहां पर आपको bgmi का support मिल चुका है तो दोस्तों कापी अच्छी चीज है कि अभी finally quick return में हमको bgmi का support मिल गया है यानि जब भी हम bgmi gameplay कर रहे next feature की बात करें दोस्तों जो की आपको notice होगा one handed mode में इसके लिए आपको setting open करना होगा system settings को open करना होगा यहां पर आपको one handed mode का option मिलेगा by default यह feature आपके phone में off होगा simply आपको यहां पर टैप करके on कर लेना है on करने के बाद आप जब भी आपको navigation gesture का जो बार मिलता है वहां से नीचे की तरफ स्वाइब करेंगे कुछ इस तरह से दिन आप लोग देखेंगे कि यहां पी आप one handed mode में यूज कर पाएंगे काफी यदा easy हो गया है दोस्तों अभी realme 8 में one handed mode को यूज करना बस आपको simply यहां से स्वाइब करना है कुछ इस तरह से आप यूज कर यहां पे आपको system navigation का option मिल जाता है सारे features आपको पहले भी सेह मिलते थे बट अभी यहां पे आपको gesture tutorial का option id कर दिया गया है यहां पर किसी भी gesture tutorial पर आप करेंगे आप लोग देखेंगे कि यहां पर आपको complete tutorial मिल जाता है but fun fact यहां पर यह है कि अभी इस बार यह जो wall paper यू किया हुआ है नेक्सम बात करते हैं दोस्तों C.09 अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद कुछ Benchmark स्कोर्स की सबसे पहले हम बात करते हैं अन्टूटू स्कोर की अभी आप लोग नूटिस करेंगे C.09 update install करने के बाद 3,15,192 N22 का score आपको notice होगा But C.08 update में आपको 3,51,542 score notice होता था So यहाँ पे आपको थोड़ा सा downgrade notice होगा वहीं पर next बात करते हैं Geekbench score की जहाँ पे आप लोग notice कर पाएंगे कि इस update को install करने के बाद single core में आपको 528 और multi core में 1830 notice होता था But C.08 update की बात करें दिन वहाँ पे आपको single core में 527 और multi core में 1750 notice होगा यानि Geekbench score थोड़ा सा और improve हुआ है Next बात करते हैं दोस्तों C.09 update को install करने के बाद Realme 8 device का performance कैसा है with Realme UI 3.0 and Android 12 With Realme UI 3.0 and Android 12 यहाँ पे normal condition में कोई भी problem नहीं होने वाली application, opening, closing, speed आपको बिल्कुल fast मिल जाएगी Normal condition में आपको अगर एक application से दूसरे application में switch करना हो बिल्कुल smoothly आप यहाँ पे switch कर पाएंगे But दोस्तों जब थोड़ा सा device को आप ज़्यादा heavy use करेंगे और multitasking करेंगे, वहाँ पे आपको थोड़े बहुत जिटर notice होंगे क्योंकि यहाँ पे ray management उतना आपको अभी भी improve नहीं मिलेगा क्योंकि यह बहुत time से problem चली आ रहे realme UI में Ray management इसका थोड़ा सा better नहीं है तो उस condition में बहुत सारे heavy application अगर आपकी device में open है और उस condition में अगर आप एक साथ बहुत सारे application को open करते हैं multitasking करते हैं, वहाँ पे आपको definitely इस device में jitter notice होगा next नबात करते हैं दोस्तों इस update को install करने के बाद भी कुछ problems की main problem यह थी कि जब भी हम system application को use करते थे जो कि realme के by default application मिलते हैं system apps वह पहले भी crash होते थे c.07 में, c.08 में और c.09 update को install करने के बाद भी बहुत सारे system application अभी भी crash कर जाते हैं यह चीज पहले भी fix हो जानी थी बट c.09 update को install करने के बाद भी fix नहीं हुए एक और problem जो कि यह low brightness पे screen flickering का इसूट वह भी अभी भी आपको इस update के बाद भी notice होगा next हम बात करते हैं दोस्तो gaming performance की bgmi को consider करते हुए सबसे पहले c.09 update को install करने के बाद हम graphic setting को check करते हैं आप लोग notice करेंगे इस update को install करने के बाद भी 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 आपको maximum smooth में ultra, balance में ultra और HD में high तक का ही option मिलता है यानि अभी भी आप realme 8 में maximum 40 या PS में gaming कर पाएंगे बाकि अगर आपको extreme की उम्मीद लगा के बैटे हैं कि realme 8 में कभी भी extreme का option मिलेगा भूल जाए अब आपको कभी भी realme 8 में extreme का option नहीं मिलने वाला है maximum 40 या PS तक की gaming कर पाएंगे बाकि दोस्तों इस update को install करने के बाद हमने यहाँ पर gameplay वगयरा भी किया हुआ है थोड़ा सा गर्मी के टाइम है तो मुझे यहाँ पर device में थोड़ी से heating नोटिस हुई और heating होने की वह जैसे आपको leg और frame drop भी नोटिस होगी बाकि अगर आप normal condition में खेलते हैं जैसे general conclusion की कि क्या आपने realme 8 में c.09 update को install करना चाहिए या नहीं अगर आपको update मिल चुका है दिन आप definitely update को install कर सकते हैं security page में आपको कोई भी changes नहीं मिलेगा बट यहाँ पर कुछ दो से या तीन नए feature आपको मिल जाएंगे बाकि जो performance है पहले से आपको better notice नहीं होगा थोड़ा बहुत आपको downgrade ही notice होगा लेकिन अगर आपको जितने features के बारे मैंने बताया उनको यूज करना है दिन आप इस update को अपने realme 8 में install कर सकते हैं दोस्तों इसके अलावा हमने realme 8 का realme 9 के साथ speed test comparison वीडियो भी किया हुगा अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो उस वीडि में जय हिंड